अस्सलाम वालेकुम। तो आज बनाई जाए besan ki barfi और आप इस बर्फ़ी का टेक्सचर देख सकते हैं कितना अच्छा है, बहुत ही सॉफ्ट बर्फ़ी बनी है ये और बिल्कुल Halwai Style besan ki barfi बनी है। और आप इस वीडियो को एंड तक देखें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो besan ki barfi बनाने के लिए मैंने यहाँ पे डेढ़ कप बेसन ले लिया और बेसन को मैंने छान लिया और मैंने यहाँ पे ये एक कप जो टू फिफ्टी एम एल वाला कप होता है उसे डेढ़ कप बेसन ले लिया था, मतलब कि वन एंड हाफ। और इसे कुछ इस तरीके से लेवल करके लिया था मैंने, बिल्कुल ऊपर तक भर के बेसन नहीं लेना है। और मैंने यहाँ पे एक तिहाई कप होममेड घी ले लिया, आप चाहे डालडा का भी यूज़ कर सकते हैं इसमें। और घी को मेल्ट कर लिया है मैंने यहाँ पे। दो बड़े चम्मच सूजी भी ले ली है, तीन चौथाई कप चीनी ले ली है मैंने यहाँ पे और एक तिहाई कप पानी ले लिया। और मैंने यहाँ पे केसर लिक्विड फूड कलर ले लिया, आप इसकी जगह केसर को भी भिगा के भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन फूड कलर से थोड़ी अच्छी दिखती है बर्फ़ी। तो अब मैं बर्फ़ी बना लूँगी। तो उसके लिए मैंने यहाँ पे कढ़ाई ले ली और कढ़ाई में ये बेसन डाल दूँगी और बेसन को मैंने छान लिया था। तो अब मैं बेसन को रोस्ट कर लूँगी, लो फ्लेम पे भून लूँगी, मतलब कि बेसन को दो मिनट के लिए। बेसन से हल्की खुशबू आने तक बेसन को भून लेना है। तो मैंने बेसन को भून लिया और इसमें हल्की हल्की खुशबू आ रही है तो और गैस का फ्लेम लो ही रहने देना है। तो अब मैं इसे हल्का सा मिक्स कर लूँगी। तो अब मैं इसमें घी डाल दूँगी। मैंने यहाँ पे होममेड घी यूज़ किया, आप चाहे इसमें डालडा का भी यूज़ कर सकते हैं। तो पहले इसमें ये आधा घी डालूँगी और अब मैं इसे मिक्स कर लूँगी अच्छी तरीके से। घी को अच्छी तरीके से मिक्स कर लेना है और गैस का फ्लेम लो ही रहने देना है। तो मैंने यहाँ पे घी को अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया। अब मैं वापस से इसमें घी डाल दूँगी। अब जितना ही बचा हुआ घी है उतना घी मैं डाल दूँगी। और घी की यहाँ पे परफेक्ट क्वांटिटी ली थी, मतलब कि अगर घी ज़्यादा हो जाता है तो जो बर्फ़ी होती है वो मतलब सेट नहीं हो पाती है, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट बन जाती है बिल्कुल हलवे के तरीके। और आप अगर एक तिहाई कप लेंगे घी, मतलब कि एट्टी एम एल, तो ये बिल्कुल परफेक्ट बर्फ़ी बनेगी। तो अब मैं इसे मिक्स कर लूँगी अच्छी तरीके से घी को और बेसन को। तो मैंने घी और बेसन को अच्छी तरीके से मिक्स कर लिया और आप देख सकते हैं इसका कलर भी हल्का हल्का चेंज हो चुका है। तो अब मैं इसमें ये सूजी डाल दूँगी। सूजी से जो इसका टेक्सचर होता है वो बहुत अच्छा आता है। तो सूजी भी डाल दी, इसे मिक्स कर लूँगी और अब मैं इसे भून लूँगी तकरीबन दस से आठ से दस मिनट के लिए लो मीडियम फ्लेम पे। फ्लेम को मीडियम हाई या हाई नहीं रखना है, लो फ्लेम पे अच्छे तरीके से भूनना है। जितनी अच्छी भुनेगी उतनी अच्छा टेस्ट आएगा बर्फ़ी का। तो मैं इसे भून लिया और आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं कि थोड़ी थिक हो चुकी है।
और अब मैं गैस का फ्लेम ऑफ़ कर दूँगी और गैस का फ्लेम ऑफ़ करने के बाद भी इसे चलाते रहना है ताकि जो बेसन है वो जले नहीं। और बेसन का कलर थोड़ा डार्क हो चुका है, इसलिए फूड कलर यूज़ किया जाता है यहाँ पे। तो मैं इसे मिक्स करती रहूँगी और गैस का फ्लेम भी ऑफ़ कर दिया है मैंने। तो अब मैं इसे एक साइड पर रख दूँगी और अब मैं चाशनी बना लूँगी और इसे ठंडा कर लेना है। तो चाशनी बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक सॉस पैन लिया है। अब इस सॉस पैन में मैं ये चीनी डाल दूँगी। चीनी मैंने यहाँ पे तीन चौथाई कप यूज़ की थी, मतलब जो वन कप होता है टू फिफ्टी एम एल वाला, उससे मैं तीन चौथाई कप चीनी ली थी। तो अब मैं इसमें एक तिहाई कप पानी डाल दूँगी, मतलब कि एट्टी एम एल। तो पानी भी डाल दिया मैंने इसमें। तो अब मैं इसमें ये फूड कलर डाल दूँगी। तीन ड्रॉप मैं यहाँ पे लिक्विड फूड कलर के डालूँगी, आप चाहे पाउडर फूड कलर का भी यूज़ कर सकते हैं। तो अब मैं इसे मिक्स कर लूँगी और अब मैं इसकी एक तार की चाशनी बना लूँगी और आगे मैं आपको बताऊँगी वीडियो की कि एक तार की चाशनी कैसे बनती है। तो अब मैं एक तार की चाशनी बना लूँगी और मीडियम हाई फ्लेम पे एक तार की चाशनी बनाना है। तो एक तार की चाशनी बन चुकी है और आप देख सकते हैं कितनी थिक हो चुकी है। और आप ये चेक करने के लिए कि एक तार की चाशनी बनी है नहीं, एक प्लेट ले ली, उस पर एक ड्रॉप मतलब डाल लें चाशनी की और फिर थोड़ी सी ठंडी हो जाने दें और उसके बाद ऐसे चेक करें, पूरा तार नहीं आना चाहिए, हल्का हल्का तार आना चाहिए। तो आप देख सकते हैं कि एक तार की चाशनी बन चुकी है। तो अब मैं इसे एक साइड पर रख दूँगी ठंडा हो जाने के लिए। तो मैंने यहाँ पे एक डिश ले ली, एक ट्रे ले ली है, जिसके अंदर मैंने घी डाल दिया। अब मैं इसे पूरे में स्प्रेड कर दूँगी घी को। इसमें बर्फ़ी सेट करूँगी, आप चाहे एक प्लेट में सेट कर सकते हैं बर्फ़ी, और स्टील की ट्रेस भी आती हैं तो आप उसमें भी बर्फ़ी सेट कर सकते हैं। तो ये मैंने ग्रीस कर दी है घी। तो ये मिक्सचर भी ठंडा हो चुकी है, हल्का सा ठंडा हो जाने देना, बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं होने देना। और आप देख सकते हैं जो चाशनी है वो भी ठंडी हो चुकी है। तो अब मैं थोड़ी सी चाशनी डालूंगी, एक बार में सारी चाशनी नहीं डाल देना है, अगर आप ऐसा करेंगे तो आप अच्छे से मिक्स नहीं कर पाएंगे बेसन और चाशनी को। तो अब मैं इसे हल्का हल्का सा मिक्स कर लूँगी, थोड़ी थोड़ी चाशनी डाल के ही मिक्स करना है। तो मैं इसे मिक्स कर दिया, वापस मैं इसमें चाशनी डाल दूँगी जितनी बची है। मैं यहाँ पे दो बार में चाशनी डाल रही हूँ। तो ये चाशनी डाल दी, इसे भी अच्छी तरीके से मिक्स कर लूँगी मैं। और इसे बहुत ही अच्छी तरीके से मिक्स करना है, मैश कर करके, और लो फ्लेम ही रहने देनी है। तो मैंने इसमें एक बड़ा चम्मच घी और डाला था क्योंकि इसकी कंसिस्टेंसी थोड़ी सी एडजस्ट करनी थी मुझे, मतलब कि थोड़ी सी थिक कंसिस्टेंसी रहनी है इसकी। तो घी डाल दिया मैंने एक बड़ा चम्मच। उसके बाद मैंने इसे एक मिनट तक पका लिया था और मैंने इसमें एक बड़ा चम्मच पानी भी डाल दिया था और इसे अच्छे से मिक्स कर लिया और यह ठंडा भी हो चुका है। तो अब मैं इस मिक्सचर को इस घी मतलब कि ट्रे में डाल दूँगी जो ग्रीस की हुई है। तो मैंने ट्रे में डाल दिया। अब मैं इसे कुछ इस तरीके से स्प्रेड कर लूँगी। आप चाहे हाथ से भी कर सकते हैं, लेकिन ये हल्का गर्म है इसलिए मैं यहाँ पे एक स्पैचुला यूज़ कर रही हूँ। और आप चाहे स्टील की प्लेट में भी इस बर्फ़ी को जमा सकते हैं, काफ़ी आसानी से जम जाती है। और आप मोटी पतली अपने हिसाब से बर्फ़ी बना सकते हैं। तो मैंने इसे सेट कर लिया है और ये जो एक्स्ट्रा घी था, घी निकल गया है इसमें, तो मैं इसे एक साइड पे कर दे रही हूँ इस तरीके से, ताकि बर्फ़ी अच्छे तरीके से सेट हो जाए। बर्फ़ी फिर भी अच्छी तरीके से सेट होगी।
तो अब मैं इसे रख दूँगी रूम टेम्परेचर पे एक घंटे के लिए। तो एक घंटे हो चुके हैं और मैंने इसके ऊपर ये चांदी का वर्क लगाया था। आप चाहे इसके ऊपर ड्राई फ्रूट से भी गार्निश कर सकते हैं या फिर ऐसे ही खा सकते हैं, बहुत ही टेस्टी लगती है ये। और आप देख सकते हैं कि पहले ये घी था यहाँ पे, लेकिन अब नहीं है क्योंकि घी को मैंने टिश्यू पेपर से साफ़ कर दिया था। तो अब मैं इसे कट कर लूँगी। आप स्क्वायर या रेक्टेंगल पीसेस में इसे कट कर सकते हैं। पहले मैं इसके एज काट लूँगी ताकि ये थोड़ी क्लीन आ जाए, मतलब कि बर्फ़ी का शेप अच्छा सा आ जाए। तो अब मैं इसे कट कर लूँगी। मैं यहाँ पे स्क्वायर पीसेस में बर्फ़ी कट कर रही हूँ और काफ़ी सॉफ्ट बर्फ़ी बनी है। तो एक साइड से मैं कट कर लिया, वापस से मैं कुछ इस तरीके से बर्फ़ी को कट कर लूँगी ताकि ये स्क्वायर पीसेस में आ जाए। और आप चाहे पतली या मोटी बर्फ़ी बना सकते हैं। तो ये मैंने कट कर लिया और अब मैं आपको एक बर्फ़ी निकाल के दिखाती हूँ कितनी सॉफ्ट है। और वीडियो के स्टार्टिंग में तो आपने देखा होगा कि इसका टेक्सचर कितना अच्छा है। वापस से मैं आपको एक बार दिखा दूँगी कि इसका टेक्सचर बहुत ही अच्छा आया है। इसमें घी थोड़ा सा एक्स्ट्रा निकल गया था, लेकिन फिर भी अच्छी तरीके से सेट हुई है क्योंकि घी को मैंने एक साइड पे रख दिया था। अगर आपकी बर्फ़ी में भी घी ज़्यादा हो जाए तो आप इसे एक साइड पे रख दें। तो आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं कितना अच्छा है, कितनी बिल्कुल परफेक्ट शेप में बर्फ़ी है। तो अब मैं इसे सर्व कर लूँगी। तो बर्फ़ी को मैंने सर्व कर दिया है और बिल्कुल हलवाई स्टाइल बर्फ़ी लग रही है ये। टेस्ट भी इसका बहुत ही अच्छा आता है, तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। और अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। तो ये बर्फ़ी मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ कितनी सॉफ्ट और कितनी आसानी से टूट रही है। और इसका टेक्सचर आप देख सकते हैं कितना अच्छा है, ये टेस्ट भी काफ़ी अच्छा आता है इसका। तो आप इस रेसिपी को ट्राई करें और आप मेरे यूट्यूब चैनल KitchenGirl Shifa को भी सब्सक्राइब करें और सब्सक्राइब पास से बेल बटन को भी क्लिक करें ताकि मेरी अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और आप मेरी ये भी वीडियोस मिस न कर पाए। और आप मुझे इंस्टाग्राम पे ही ज़रूर फॉलो करें। इंस्टाग्राम आईडी के लिए मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। तो अब मिलता हूँ आपको अपनी नेक्स्ट वीडियो में। Till eat good and feel good, bye.